हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू कॉंट स्रेडी कॉंट स्रेडी में एक बार पिर आपका स्वागत है आज जो हम मैस का चप्टर करने जा रहे हैं उसका नाम है पार्टनिशिप और आज का जो सेशन होगा वह कंप्लीट सेशन होगा या आज एक सेशन में ही हम पूरी की पूरे के कंसेप्ट और उसके बेस के कोशन सब एक ही सेशन में कवर कर लेंगे शुरू करने से पहले मैं चौंगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए इसके लावा हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं जल्दी से हमें हर जगा को फॉलू कर लेचे और किसी भी अपडेट को मिस्मत कीजिए तो हमारा चैप्टर शुरू करते हैं इसका एक बहुत बेसिक सा कंसेप्ट है इसमें तीन टर्म होंगी कैपिटल जिसको हम इंवेस्टमेंट भी कहेंगे टाइम और प्रॉफिट ठीक है तीन टर्म होंगी इन और इन्वेस्टमेंट इन्टु टाइम इस इकुल्स टू प्रॉफिट ठीक है तो यह रहा पहला कुशन अपकी स्क्रीन पर ए बी सी जो है वह उन्होंने बिजनस शुरू किया टॉटी सिस थाउजंड थाउजंड और टैन थाउजंड लेके ठीक है अब कितने एक साल के ल ठीक है चलो यह कॉशन हमने लिख लिए वैसे सबसे उपर लिखा हमने नीचे लिखा हमने टाइम तो टाइम हमें पता वान नहीं आ रही है कैपिटल हमने एक लेका थाउजंड बीका थाउजंड और सीका थैन थाउजंड वन के साथ जब हम मल्टिप्लाइब करेंगे हमार रगी प्रफिट के रएशियो और हमने प्रॉफिट के टोटल प्रॉफिट की एक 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 ज्यंड वैल्यू दी जोकि गए 3500 तो हम इन रोफिट को आड कर दें इन रोफिटाइब करेंगे तो हमारे पास रेशियो में टोटल प्रॉफिट आ जाएगा और एक्जैक्ट वैल देखे बी के आपको दिख रहा है सेवंटीन यूनिट्स आ रहा है रेशियो में तो जब हम सेवंटीन यूनिट्स को हंड़ेट से मल्टिप्लाइग करेंगे तो हमारे पास बी का प्रॉफिट आ जाएगा जो की होगा रूपीज सेवंटीन हंडड़े चलते हैं अपने नेक्स कोशन पर हमरा नेक्स कोशन कहा रहा है कि राम और शाम दो बंदे हैं उन्होंने अपने जो प्रॉफिट जो है उन्होंने अपनी इन्वेस्मेंट के हिसाब से उसको डिवाइड कर लिया जो की थी टू इस तु थू तो इन्वे किया शाम की हमने एक्स मान लिए और उसको भी एक साल के लिए इन्वेस्ट कर लिया तो अब इनका प्रॉफिट क्या होगा वही जो कि उनकी इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में थी ठीक है अब इनको हम कंपेर कर लेंगे थर्टी थाउजन अपॉन एक्स को हमने जब कंपेर किया टू बाई थ्री के साथ तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या है आजएगी 45,000 और वही एक्स की वैल्यू क्या है वो है शाम क इन्वेस्टमेंट ठीक है चलते हैं अपने नेक्स कोशन पर एस्टाटिटी बिजनेस विजनेस विद रूपीस 4500 और बी जॉइंट आफ्टरवर्ड्स विद रूपीस 3000 इफ दा प्रॉफिट एट अफट एट अफ दे एट इन्वेस्टमेंट एट इन्वेस्टमेंट और टाइम जो उनने इन्वेस्ट किया है उसके हिसाब से ही होगा तो हम चली देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है वैसे हमने कोशन शुरू किया एक हमने 45,000 नहीं है 4500 है वैसे ही बी की 3000 है तो एका टाइम आ गया 12 months इस बार हमने 1 year क्यों नहीं लिया क्योंकि यहां पर months की बात चल रही है क्योंकि बी ने कुछ months के बाद एको जोइन किया तो बी के हमने ले लिया X month अब इनका profit देखेंगे तो क्या आ जाएगा 4500 इंटु 12 और 3000 इंटु X जब इसको हम ratio में convert कर देंगे तो हमारे पास ratio आजाएगी 18 is to X ठीक है अब उन्होंने क्या कहा है कि यह व how many months यानि कि B ने A के काम शुरू करने के कितने months बाद join किया है इसमें X क्या है इसमें X वो चीज़ है कि B ने कितने months काम किया है कितने months बाद अगर हमें निकालना होगा तो हम क्या करेंगे 12 months में से B ने कितने months काम किया है यानि कि 9 महीने काम किया है उसको minus कर लेंगे ठीक ह काम नहीं किया था बी ने लास्ट के 9 महीने में काम किया था ठीक है और स्टार्टिंग की 3 महीनों की और उन्हें बात की थी कि बी ने को कितने मंच के बाद जॉइन किया अब चलते है next question पर हमारा question 4 कह रहा है कि बी और एक business start फुिसट्राइब लिटा है वाधि कि और दो लिए कि अपना अगरा भाना कि एड़ान करता लियाrop यह दार हो जोरे के बाधि बहला हमने अपने सुलुघसिंग पर वैसे हम ने लिखा एप्सटी अब्याम पाउइBut पता पहली लाइन के गॉर्णिंग तो हमें सी की नहीं नहीं मिली ठीक है अब पैंडी लाइन खतम हो रही है कि आफ्टर फॉर मन्स ए विड्रा हाफ ऑफ इस ऑफ ट्रयएन तो चार महीने चांवी लगाजर फिड्रा फॉर मेंद हाफ डनτα शार्म पर चार 15 महीने के बादुर प्राफ कर लए कि टोंकि व The हाफ किया ना तो पहले 6 महीने के लिए हम 45 इंटू 6 लिख देंगे बी के लिए और उसको हाफ कर देंगे 22.5 आ जाएगा उसका नेक्स पॉश्चन अब 22.5 उसने कितने मंच के लिए इन्वेस्ट किया है यह हम आगे देखेंगे अब बात चलिए है आगे आफटर 6 में बी विड्रॉ हाफ ऑफ इट्स कैपिटल एंड सी जॉइन दा बिजनस विद रूपी 70 अब यहां बात चलिए कि वही छे मीने जब जिसमें बी ने अपनी हाफ कर दी सी ने जॉइन किया बि महिनों के लिए अब 5 कितने महिनों के लिए लगाये होगा आट महिनों के लिए वैसे ही ने 22.5 कितने महिन लिए लगाया होगा चे महिने के लिए और Hangêts साल गिए 45 और 45 को अध़ कर दिया और स्वेंटी इंटू six तो 50 इंटू four करेंगे 200 आएगा 25 इंटू 8 करेंगे 200 आएगा तो A का हो गया 200 प्लस 200 वैसे B में देखेंगे 45 इंटू 6 अब देखे 45 इंटू 2 होता है 90 अब 6 जाने तो उसको तीन बार कर देंगे तो 93 इसा 270 वैसे 22.5 इंटू 6 22.5 को जब हम डबल करेंगे तो 45 भी बनेगा अब 45 को तीन टाइम्स करेंगे तो 135 बन जाएगा तो इदर आजएका 270 प्लस 135 और 70 इंटू 6 तो सबको multiply करना ता है 420 तो यह आगे इनके profit जब इनका total किया तो A का profit आगे 400, B का आगे 405 और C का 420 अब इनके ratios निकाल ली तो 80 is to 81 is to 84 आगी इनकी ratios अब इनके क्या कहा है question में find the ratio of the profit at the end of the यही चीज़ पूछी हुए है इनके ratio ही पूछी हुए तो हमारा answer आ गया 80 is to 81 is to 84 is our answer चलते है next question में A and B started a business with rupees 5000 and 3000 respectively A is working partner and takes 20% of the total profit as his salary अब देखिए A और B ने एक business शुरू किया A ने 5000 लगाए B ने 3000 लगाए अब इन्होंने कहा कि A जो है वो working partner भी है जिसके वेज़से जो भी उनको profit आएगा A ने कहा कि उसका 20% में सीधा-सीधा अपनी salary ले जाऊँगा ठीक है अब उन्होंने next चीज़ कही कि जो remaining profit होगा वो इनकी investment के साब से divide किया जाएगा साल के end म A ने 3600 more कमाए है B से ठीक है सिर्फ 3600 नहीं कमाए है B से 3600 ज्यादा कमाए है तो उन्होंने कहाया कि total profit बताईए ठीक है अब इन्होंने कहीं पर time mention नहीं किया है जब भी आपको कोशन में time mention नहीं किया और आप by default से 1 year मान देते है ठीक है चलते है हमारे solution पे वैसे लिखा A लिखा 5000 बी लिखा 3000 और time दिया नहीं है तो by default हमने माल लिए 1 year profit वही हो गया जो इनकी investment थी और उसकी ratio आगी 523 अब आपको देखिए 523 जो है इनका sum करेंगे तो 8 unit आ गया 8 unit आ गया ratio में उनका total profit अब हमें पता कि profit जो है वो खुद में 100% ही होता है profit तो खुद में 100% ही होत यह 523 की ratio है न तो यह 8 unit डिवाइड ही हो रहे है तो 8 unit की value होगी 80% समझाई देखिये देखिये हमने क्या किया investment की ही ratio निकाल ली और investment की ही ratio में जो चीज उनको profit मिलना था वो कितना था वो 100% में से 20% निकाल देना था क्योंकि 20% A जो है वो अपनी salary ले लेगा जब हम 100% में से 20% निकालने के तो बचा हुआ profit कितना होगा वो होगा 80% ठीक है 100-20 is equal to 80 और उनने कहा है कि यही जो 80% है वो divide होगा उनमें उतने ही ratio में जितनी ratio में उनने investment की तो उतनी ratio में हमारे प पास आ रही है 5 is to 3 इसलिए 8 units की value इस बार 80% होगी 100% नहीं होगी क्योंकि 8 units है वो divided है उनकी investment के basis पे और 80% जो है वो भी divide होगा उनके investment के basis पे तो 8 unit की value आगी 80% तो 100% यानि कि total profit कितना हुआ होगा 10 units का हुआ होगा ठीक है तो A ने 100% में से 20% अपनी salary ले ली अगर total 100% की value है 10 unit तो B तो A ने अपनी 20% लिया होगा 10 units में से तो कितना उसने salary होगी 2 units की उसने salary ले ली होगी ठीक है तो 2 units उसने salary में लिया और उन्होंने बाकी की बात किये कि investment के हिसाब से 5 units उसने लिया अपना share क्योंकि 5000 उसने इंवेस्ट किया था ratio में 5 is to 3 बन रहा था जिसमें से A की value थी 5 तो 2 units उसने लिया salary 5 units उसने लिया अपनी share जो उसने invest किया था उसके हिसाब से तो A का total share कितना हो गया A का total share हो गया 7 units और B का total share कितना हो गया 3 units क्योंकि 10 units total था जिसमें से A ले गए 7 तो B के पास कितना बचा 3 units बचा अब उनने कहा है कि अब उनने question के according हमने देखने next cheese हमें क्या चाहिए उनने कहा है कि in this process A receives 3 is 3600 more than B तो हमें ratio में भी देखना है कि A को B से कितना जाता मिला A का है 7 B का है 3 तो दिख रहा है सामने सामने कि A को B से 4 units जाता मिला question ratio में आगया हमारे पास 4 units और question में हमें दिया तो 10 unit A की value है अगर 900 तो 10 units की value होगी 9,000 rupees जो होगा हमारा total profit 6 question पर आते हैं अपने A and B invested rupees for 50,000 and 70,000 respectively and agreed that 70% of the total profit should be divided equally between them and the remaining profit in the ratio of investment done by them ठीक है if 1 person gets rupees 90 more than other fine total profit अब उनने कहा गिया 50,000 और 70,000 A और B ने invest कर दिया अब इननने कहा इसका 70% जो होगा वो equally divide होगा इन दोनों में ठी equally divide हो गया उसको पर हम काम ही नहीं करेंगे क्योंकि अगर हमें investment के उन्होंने बोला है कि आगे जो 30% है वो investment के basis पे divide हो रहा तो हम उस 30% पर ही काम करेंगे क्योंकि 70% अगर equally divide करेंगे तो 35% A को मिल गया 35% B को मिल गया जब हम B-A करेंगे 35 35 तो ऐससे ही cancel हो जाएगा तो हम 70 30% को भूली जाएंगे हम काम करेंगी सिद्ध 30% पर तेखते कोशन कैसे करना है वैसे लिखा 50,000 70,000 1-1-year क्योंकि टाइम हमें मैंशन नहीं तो हमने by default 1-year मान लिया और इनकी ratio आ गई 5-7 ठीक है 5-7 आगी इनकी ratio अब यह 5-7 क्या होगा मैंने आपको बताया 70% तो सिद्ध में भी कहा है कि 1% get 90 more than other find total profit ठीक है total profit आगे 100% अभी हम काम कर रहें सिर्फ 30% में और ratio में जो distribution हुई है profit की उसके हिसाब से B को A से 2 units जादा दिख रहे हैं 1% get rupees यानि इन 2 units के value होगी 90 2 units की value होगी 91 unit की value होगी 45 तो total जो यह distribution हो रही है तो हम इसका वह addition मतलब 7 और 5 को जब हमने add किया तो हमारे पास आगे 12 units यह 12 units है 30% of profit ठीक है यह 12 units है 30% of profit क्योंकि 70% तो equally divide हो रहे है तो 30% ही है जो investment के ratio में divide हो रहे है तो हमने इसको sum किया 7 plus 5 आगे 12 और उसको 45 से multiply किया तो हमारे पास आगे कि total जो 30% थी रहा जो value उसका भी profit है 540 अगर 30% की value 540 है तो 100% की कितनी होगी 540 divided by 30 into 100 तो total business का profit आगया 1800 जिसका 70% तो भी equal equal उनमे divide हो गया और जो बचा 30% जो कि था रुपीज 550 540 वो divide हुआ इनकी investment के ratio के basis पर ठीक है total हमारे पास आगया profit business में 1800 अब आते हैं हमारे 7th question पर ओके ये 7th question कुछ नहीं है बहुत easy सा question है इसमें बस fraction में आपको ratios दी हुई है और मैंने ratio proportion chapter में आपको बताया है कि fraction की ratio को non fraction ratio में कैसे convert करना है आपको इसमें hide method लगाना है ये hint भी दे दिया है मैंने ठीक है ABC के hide method लग अगर आपको ये वीडियो पसंद दई तो इससे like कीजिए साथी साथ हमारे चैनल को subscribe कीजिए और इस वीडियो को अपने friends के साथ share कीजिए thank you